हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Reshma's Tasty Food channel में। और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसी मस्तानी जो एकदम मार्केट स्टाइल है, वही टेस्ट है, वही टेक्सचर है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आज हम बना रहे हैं रोज़ मस्तानी। यहाँ पर मैंने 200 सौ एम एल इतना ठंडा दूध लिया है और वो मैंने मिक्सी के जार में डाला है। और उसी मिक्सी के जार में यहाँ पर मैं डालने वाली हूँ क्रशेस। तो कोई भी मस्तानी हो उसमें दो फ्लेवर होते हैं। यहाँ पर हमने डाला है स्ट्रॉबेरी क्रश एक टेबलस्पून इतना, और ये है रोज़ सिरप। आप क्रश भी डाल सकते हो या फिर आप सिरप भी डाल सकते हो। रोज़ सिरप भी मैंने एक टेबलस्पून इतना डाला है। एक टेबलस्पून इतना यहाँ पर मैंने गुलकंद डाला है और इसे हम मिक्सी में पीस लेंगे। गुलकंद डाला है इसलिए यहाँ पर हम चीनी का यूज़ नहीं करेंगे। अब इस पर यहाँ पर मैं डाल रही हूँ दो स्कूप इतना व्हिपिंग क्रीम। हाँ, ये व्हिपिंग क्रीम है जो हम फ्रीज़र में स्टोर करके रखते हैं। आप यहाँ पर फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन व्हिपिंग क्रीम से बहुत ही अच्छी टेस्ट आती है और व्हिपिंग क्रीम भी थोड़ी मीठी होती है, इसलिए हमें चीनी यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं डालनी। व्हिपिंग क्रीम के बाद मैंने दो स्कूप इतना डाला है रोज़ फ्लेवर का आइसक्रीम। आइसक्रीम की रेसिपी की लिंक भी आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मिक्सी में घुमाने के बाद यहाँ पर मैंने ग्लास के जार में नीचे डाला है स्ट्रॉबेरी क्रश, उसके बाद थोड़ा सा ice cream, dry rose petal. यहाँ पर मेरे पास ड्राई रोज़ पेटल ही थे, अगर आपके पास फ्रेश हो तो आप फ्रेश रोज़ पेटल को भी कट करके डाल सकते हो गार्निशिंग के लिए। अब मिक्सी में जो हमने शेक बनाया था इसे हमने इस जार में डाल दिया है। अब ग्लास के ऊपर हम डालेंगे फिर से आइसक्रीम। अब ऊपर से आप गार्निश करने के लिए ड्राई फ्रूट यूज़ कर सकते हो, dry rose petal, fresh rose petal, tutti frutti. तो यहाँ पर मैंने डाले हैं ड्राई रोज़ पेटल और जो शुगर बॉल्स में थे कलर वाले उसी से यहाँ पर मैंने गार्निश किया है। तो इस तरह मार्केट स्टाइल दिलबहार रोज़ मस्तानी बनके तैयार है। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मार्केट में फ्रेश फ्रूट कभी भी यूज़ नहीं करते, उन्हें सिरप या क्रश से ही बनाते हैं। See you soon with new recipes. Bye bye.